Passive income और financial freedom तो कितने खूबसूरत शब्द लगते हैं ना कि passive income आनी चाहिए। अभी बहुत सारे लोगों को हो सकता है passive income का कंसेप्ट क्लियर ना हो, बट आज इस वीडियो का ना आप एंड तक देखना और मैं आपको एक चीज पक्का बता रहा हूं, आपको यह समझ आ जाएगा कि लाइफ में जाना किस डायरेक्शन में है, खुशी आपको किस डायरेक्शन में मिलेगी और जो हम financial freedom की बात कर रहे हैं ना वो आप अचीव कैसे करोगे। बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। Financial education के अंदर जो पहला कंसेप्ट ही मैंने सीखा था ना वो था passive income. देखो, हम खुद काम करते हैं, हम जो खुद से काम करके पैसा कमाते हैं उसे हम एक्टिव इनकम बोलते हैं। एक्टिव इनकम की डेफिनेशन बस इतनी सी है कि हमें टाइम देना पड़ता है और जितना टाइम देंगे उतना ही हम पैसा कमा सकते हैं, हमारे टाइम के हिसाब से हम पैसा कमाएंगे। एक डॉक्टर कितना ही अच्छा डॉक्टर हो और वो कितना भी पैसा चार्ज करता हो, हो सकता है वो किसी एक इंसान से मिलने के एक लाख रुपए भी चार्ज करता हो या दस लाख रुपए भी चार्ज करता हो या हजार रुपए भी चार्ज करता हो, बट उसे मिलना पड़ेगा। वो ऑपरेशन करने के दस लाख रुपए लेता है, बट वो उसकी एक्टिव इनकम है। अगर वो बीमार पड़ गया तो वो ऑपरेशन नहीं कर पाएगा। आप अगर जॉब पर जाते हो या आपके घर में आपके फादर शॉप पर जाते हैं तो आप क्या देखते हो, वो लोग टाइम देते हैं तो पैसे कमाते हैं, और अगर टाइम नहीं दिया तो पैसे नहीं आएंगे। ज्यादातर लोग एक्टिव इनकम ही कमाते हैं अपनी पूरी जिंदगी में और उन्हें passive income का कंसेप्ट भी क्लियर नहीं होता। बट जैसे मैंने बोला कि सबसे पहला जो मैंने कंसेप्ट मास्टर किया था financial education के अंदर वो passive income किया था। आज ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूं, ये मेरे सामने ना एक शीट है। अब ये शीट पे मैंने कुछ ऐसा लिखा है जिसकी वजह से मुझे इंस्पिरेशन मिली कि मुझे वीडियो बनानी चाहिए। इसमें मैंने 35 इनकम सोर्सेज लिखे हैं अपने, जिनसे मुझे passive income आती है और हर महीने आती है। कुछ ऐसे सोर्सेज हैं जिनसे हर रोज भी आती है। तो अब मुझे हर रोज हर महीने passive income आ रही है 35 जगहों से। और मेरा अपना ऐसा मानना है, ये स्टेटमेंट आप जिंदगी भर के लिए याद रखना। मैंने अपने लिए कई साल पहले ऐसा सोचा था कि मेरी जितनी उम्र होगी ना उससे ज्यादा मेरे पास passive income के सोर्सेज होंगे। मैंने क्या बोला था अपने आप से, ये मैंने अपने आप से बोला था कि पुष्कर मेरी जितनी उम्र होती जाएगी ना, अभी मैं 27 का हूँ तो 27 साल का हूँ, तो मैंने सोचा था कि अगर मैं 27 साल का होऊंगा या मैं 25 साल का होऊंगा या मैं 30 साल का होऊंगा तो जो भी मेरी एज होगी उससे ज़्यादा मेरे पास passive income के सोर्सेज होने चाहिए। तो मतलब जब मेरी उम्र 60 साल होगी तो 60 से ज़्यादा जगहों से मुझे पैसा आना चाहिए, ऐसा मैंने सोचा था। क्यों सोचा था कि अगर बाई चांस किसी एक सोर्स से मेरी इनकम कम हो जाती है, आनी बंद हो जाती है, तो दूसरी सोर्स से इनकम इतनी आती रहे कि लाइफ मस्त चलती रहे। तो आज मैं बोल सकता हूं ऐसा कि मैं फाइनेंशियली फ्री हूं। अगर मैं पूरी जिंदगी काम ना करूं तब भी मुझे पैसा आता रहेगा, क्योंकि मैंने वो इनकम सोर्सेज बिल्ड करे हैं। अब आपके मन में पता है क्या चल रहा है, मुझे पता है कि शीट पे लिखा क्या है, कहां कहां से पैसा आ रहा है, मैं बता देता हूं मेजर डोमेन्स। देखो, इसमें सबसे पहले लिखा है YouTube एडसेंस, देखो सबसे पहले लिखा है YouTube एडसेंस। तो YouTube से अभी ये वीडियो चल रही है, इस पे एड्स भी आती है, तो मुझे इससे passive income आती है। मुझे कोई बताने में इसमें कोई वाली बात भी नहीं कि पैसे आते हैं, अभी सबको आते हैं, ठीक है। सिमिलरली सबको आते हैं, मतलब जो कंटेंट क्रिएट करते हैं और जिनके वीडियो पे व्यूज आते हैं, तो व्यूज आएंगे, एड चलेंगी, पैसा आएगा। तो आपको मैं रिवील कर रहा हूं कि पैसे मेजरली कहां कहां से आ रहे हैं। फिर फेसबुक एडसेंस भी लिखा है, यहाँ पे बुक से रॉयल्टी आती है, एफिलिएट प्रोग्राम्स के बहुत सारे नाम लिखा है कि बहुत सारे एफिलिएट प्रोग्राम्स हैं जहाँ से पैसे आते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन कोर्स सेल से भी पैसे आते हैं। फिर यहाँ पे लिखा है कि इंश्योरेंस है, हमारा इंश्योरेंस का बिजनेस है, उसमें हमारे पास passive income आती है। रियल एस्टेट investment से passive income आती है, स्टॉक मार्केट से passive income आती है, जो मुझे इंटरेस्ट की इनकम आती है उससे मुझे passive income आती है। इनफैक्ट बैंक से भी, एफडीज की भी इनकम मैंने लिखी हुई है, इसमें कुछ भी नहीं छुपाया, जहां से बिना काम करे पैसा आएगा सब लिखा हुआ है। अच्छा है बुरा है वो तो खैर बात की बात है, बट मैंने किया हुआ है। और छोटा से छोटा भी लिखा हुआ है। अगर ट्वेल्व परसेंट क्लब के बारे में मैंने आपको बताया था आपके बारे में, उससे भी मुझे पैसे आते हैं तो वो भी लिखा हुआ है मैंने। तो यहाँ पे थर्टी फाइव मैंने इनकम सोर्सेज लिख दिए मोटा मोटा, जहां से मुझे पैसे आते हैं। अब ये तो मैंने लिख दिए, जैसे मैंने बोला कि भैया जितनी आपकी उम्र है, अगर आप अट्ठारह साल के हो और आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप बोलोगे यार मेरी अट्ठारह जगह से passive income आनी चाहिए। अब आएगी कैसे? इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूंगा हमारी आज की वीडियो के एजुकेशनल पार्टनर के बारे में, जिनका नाम है Capital dot com. Capital dot com एक रिलायबल सीएफडी trading प्लेटफॉर्म है, which are among top three platforms that provide access to over four thousand most popular global markets. यहां पे आप ट्रेड कर सकते हो सीएफडीज में, स्टॉक मार्केट के अंदर, आप कमोडिटीज के अंदर, फॉरेन एक्सचेंजेस के अंदर। इनफैक्ट अगर आप यूएस मार्केट के अंदर भी आप ट्रेड करना चाहते हो, आप Capital डॉट कॉम के ऊपर कर सकते हैं। अब इसके बारे में, इस प्लेटफॉर्म को अगर आपको एक्सेस करना है, आप वेबसाइट के थ्रू और ऐप्स के थ्रू, आईओएस और एंड्रॉइड दोनों के थ्रू आप इसमें trading कर सकते हैं। अगर आप नए हैं trading में तो यहां पर आपको एक डेमो अकाउंट मिलता है। डेमो अकाउंट में लॉसेस नहीं होते, you already know it, and you will get a bonus of fifty dollars right away after the first trade. यहां पे हर मंथ ऑलमोस्ट trading कॉम्पिटिशन्स भी होते रहते हैं, जैसे कि अभी जनवरी के अंदर जो कंपटीशन हो रहा है उसके अंदर तो you have an opportunity to win here twelve hundred dollars to forty three hundred dollars. And अभी ये जो कंपटीशन है इसका नाम है पोंगल कंपटीशन। तो Capital डॉट कॉम पे आप सिंपली डिस्क्रिप्शन और कमेंट में लिंक है उसके थ्रू जा सकते हैं। And if you want to trade और start with your demo account, you can straight away do that and you will get a bonus of fifty dollars straight away. So you can click on the links and check out Capital dot com. So I have got it simplified for you. तो मैंने उसे बड़ा सिंपल करा है। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जहां से मैं passive income कमा रहा हूं। तो मैंने आपको जो 35 अलग-अलग जगहें बताई ना, उन्हें मैंने क्लासिफाई कर दिया मेजरली छह डोमेन्स के अंदर कि भैया छह डोमेन्स हैं जहां से आप पैसे कमा सकते हो। अब ये ऊपर वाला जो डोमेन दिख रहा है आपको, ये वाला जो डोमेन दिख रहा है वन टू थ्री, ये वो डोमेन है जहां पे आपको कुछ क्रिएट करना पड़ेगा, टाइम लगाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये डोमेन है स्मार्ट वर्क का, मैं लिख देता हूं यहाँ पे स्मार्ट वर्क। तो ये डोमेन जो है ये स्मार्ट वर्क के थ्रू आपको पैसे कमा के देगा। और जो नीचे वाला डोमेन है ये आपको जो डोमेन दिख रहा है, तो यहाँ पे जो तीन डोमेन्स अलग अलग हैं ये आपको यहाँ पर दिख रहा है, तो यहाँ पे आपको investment करनी पड़ेगी तो आपको passive income आएगी। तो मुझे दोनों ही चैनल से passive income आती है। मैंने जो स्मार्ट वर्क किया हुआ है उससे मुझे तीन अलग अलग डोमेन से passive income आती है, और जो मैं आपको बता रहा हूं कि investment करके भी मुझे passive income आती है, मैं आपको बिल्कुल क्लियर यहाँ पे बताने वाला हूं। तो अभी के लिए थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूं, मैंने दोनों डोमेन्स आपको समझा दिए। अब इसे हम एक एक करके समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्या लिखा, जहां पे स्मार्ट वर्क वाली कैटेगरी थी, स्मार्ट वर्क वाली कैटेगरी में तीन डोमेन्स की बात करते हैं। सबसे पहले मैंने लिखा एफिलिएट मार्केटिंग। भाई मैंने क्यों लिखा एफिलिएट मार्केटिंग? देखो एफिलिएट मार्केटिंग का मतलब होता है मेरा खुद का प्रोडक्ट नहीं है, खुद की सर्विस नहीं है, मैं किसी और का प्रोडक्ट या और की सर्विस को प्रमोट कर रहा हूं, उसके लिए मुझे एक कमीशन मिलती है और वो मेरा एफिलिएट मार्केटिंग हो गया। आप एफिलिएट मार्केटिंग करके काफी पैसा कमा सकते हो, लोग लाखों करोड़ों रुपए भी कमा रहे हैं इंटरनेट पे। अब ये पैसिव कैसे आएगा? पैसिव ऐसे आएगा, आप समझो मेरी बात को, आप एक एक कंसेप्ट को समझते हैं। आप मान लीजिए, बड़ा अभी सिंपली बात करते हैं, आपने बहुत सारे रेफरल प्रोग्राम भी मेरे से सुने जहां पे आप किसी और वेबसाइट को प्रमोट कर रहे हो और आपको प्रमोट करने का एग्जाम्पल के लिए पाँच सौ रुपये मिलता है, आपको पाँच सौ रुपये मिलता है, ठीक है। तो ये आप एक्टिवली अपने किसी फ्रेंड को प्रमोट कर रहे थे, अपने किसी सर्कल में प्रमोट कर रहे थे। अब आपने इंटरनेट पर मान लेते हैं एक वीडियो बनाई और उस वीडियो में अगेन आपने प्रमोट किया, तो आपने एफिलिएट मार्केटिंग यहां से शुरू करी। एग्जाम्पल आप वीडियो के थ्रू प्रमोट कर रहे हो, आप वेबसाइट के भी थ्रू कर सकते हो, तो देर आर मल्टीपल वेज। आपने इसे प्रमोट करने के लिए, एक कंपनी को प्रमोट करने के लिए, उसकी सर्विस प्रमोट करने के लिए, जिसके लिए आपको एग्जाम्पल पाँच सौ रुपये मिल रहे थे, तो यहाँ पे आपका सीपीए, इसे सीपीए बोल देंगे, cost per acquisition, it could be cost per sale, sale पर भी आपको पैसे मिलते हैं, it could be cost per click. तो एफिलिएट मार्केटिंग बड़े सारे तरीके से हो सकती है। तो ज्यादातर केसेस में आप कॉस्ट पर एक्विजिशन कमाते हो। आपने एक वीडियो बनाया, आपने उसमें उस कंपनी को या आपने एफिलिएट मार्केटिंग करी, सिंपली आपने प्रमोट किया। अब इस वीडियो पे ऑर्गेनिकली 500 व्यूज आ जाते हैं आपके, और 500 में से मान लेते हैं 10 लोग, 10 लोग, सिर्फ 10 लोग, 10 लोग आपके थ्रू, सीपीए के थ्रू आपको प्रॉफिट दे देते हैं। तो आपको 500 रुपए आ रहे थे एक इंसान के, इंटू 10 अगर हमने कर दिया तो ये हो गया 5000 रुपए, आपने 5000 कमा लिए। अब आप क्या करते हो, जरा दिमाग लगाओ, आप क्या करते हो? इस 5000 रुपए को आप खर्च नहीं करते, ओए होए होए 5000 आ गए दोस्तों को पार्टी डोमिनोज, नो, आप बिजनेस कर रहे हो। आपने इस 5000 को फेसबुक एड्स पे लगाया या फिर आपने गूगल एड्स पे लगाया, आपने एड्स लगा दी। अब आपको 5000 में, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, आपको 10,000 से 15,000 इंप्रेशन मिल जाते हैं। देखो बड़ा टाइम लेके कंसेप्ट को समझा रहा हूं, आई होप आपको मजा आएगा, आपको लाइफ टाइम के लिए बहुत सारी चीजें समझ, समझ आएंगी इसमें। तो आपको 10,000 से 15,000 इंप्रेशन आ जाते हैं। इंप्रेशन से क्या होगा, इंप्रेशन से ये होगा कि जितने ज्यादा लोग देख रहे हैं, पहले 500 व्यूज आए थे तो 500 आपको 500 लोगों ने देखा था, अब 10,000 से 15,000 लोग देख रहे हैं, तो आपको समझ आएगा कि यार अब और ज्यादा रिस्पॉन्स आ सकता है। बट ऑर्गेनिक में जहां पे आपको 500 में से 10 रिस्पॉन्स आया था, तो ये ऑर्गेनिक अपने आप अगर रिस्पॉन्स आता है तो बेटर रिस्पॉन्स होता है, पेड में थोड़ा सा कम रिस्पॉन्स आएगा। बट मैं ज्यादा नहीं, ऐसे एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि 50 आपके 50 एक्विजिशंस और हो जाते हैं, तो 50 लोग और आपके एफिलिएट फनल की वजह से आपकी सेल कन्वर्ट हो गई है। यहाँ पे हमने कॉस्ट पर एक्विजिशन किया, एक्विजिशन हो गई 50 और, तो 50 इंटू 500, अब आप कहोगे तो 25,000 आ गए। यस, बट आपने investment करी थी अब 5,000 की, तो आपका नेट प्रॉफिट कितना हुआ, 20,000 रुपीज का। जस्ट मल्टीप्लाई इट। एंड मैं आपको बताऊं, इंटरनेट पे बहुत सारे लोग इसी तरीके से, ये अभी एक बताया, एक एफिलिएट मार्केटिंग पे हम अभी हम एक डोमेन की बात कर रहे हैं, इसी तरीके से लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। तो ये हुआ affiliate marketing. You can start आज से। ओके, सेकंड समझते हैं, sale of your own product और सर्विस। आपने अपनी टी शर्ट बनाई या आपने अपना एक ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाया, कोर्स बनाया, आपने अपनी एक बुक लिख दी, तो आप उस किताब को भी ऑनलाइन बेच सकते हो, अमेजॉन पे बेच सकते हो, किंडल पे बेच सकते हो, अपनी वेबसाइट बना के बेच सकते हो। और सेम प्रोसेस यार, एक वीडियो बना के आपने अपनी एक बुक प्रमोट करी, वो बुक मान लेते हैं 200 रुपए की है या 300 रुपए की है, उस 300 रुपए पे आपका 100 रुपए का खर्चा है और आपको 200 रुपए बचते हैं। Same you can sell it to infinite people online. जब से ऑनलाइन आया ना, गेम बदल गई भाई। लाखों करोड़ों रुपए कमाना पहले लोगों को लगता था ओए होए कभी हो ही नहीं सकता, हो सकता है ना। आप ये देखो आपको कमाना कितना, आप कहते हो 1 करोड़ रुपए कमाना है भाई, ठीक है, 1 करोड़ रुपए कमाना कोई बड़ी बात नहीं है। क्यों बड़ी बात नहीं है? डिवाइड कर दो, आपको पर सेल पर एक्विजिशन कितना पैसा मिल रहा है। आप कहते हो 500 रुपए मिलना है, तो आपको सामने क्लियर हो जाएगा यार 20,000 सेल्स करनी है, 20,000 अगर सेल हो गई तो 1 करोड़ रुपए आ जाएगा। और 20,000 लोग क्या इंडिया में है नहीं क्या? आप कहोगे सर बहुत सारे हैं, तो बहुत सारे पैसे कमा सकते हो आप, आपने बस सोचा नहीं था। और ये पैसिव होगा। अब एक्टिवली आप मेहनत करो, एक बार सिस्टम ऐसा बिल्ड करो जिससे passive income आए, तो ads could be one of the ways जिससे आपको passive income आती है। अब तीसरी चीज समझते हैं, कंटेंट क्रिएशन। अभी मैं ये वीडियो बना रहा हूं, देखो मैं अपना एग्जांपल इसलिए लेता हूं जो मैंने किया है, जिससे मुझे फायदा हुआ, मैं आपको जरूर शेयर करूं। अब मैं वीडियो बना रहा हूं, मुझे पता है इस पर ऐड चलती है, ऐड चलता है तो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, बहुत सारा नहीं होता, बहुत छोटा छोटा हो सकता है। एक ऐड चले मुझे सिर्फ 20 पैसा आए, 20 पैसा सोचो, 20 पैसा नथिंग, हो सकता है 1 रुपये आए नथिंग। बट जरा सोचो, मान लो 1 लाख बार ऐड चली और 1 रुपये आया तो 1 लाख रुपए आ गया ना, और अगर 10 लाख बार ऐड चली तो, तो वो पैसा आएगा। और अभी क्या है, कंटेंट क्रिएशन से थ्रू एड्स लोग काफी पैसा बना रहे हैं। तो आप जरूर नहीं वीडियोस ही बनाओ, आप अपना ब्लॉग्स भी लिख सकते हो, वेबसाइट पे भी ऐड आती हैं, तो ये भी एक एरिया है डिस्कवर करने का। बट अब ये तीनों जो तरीके हैं, इसमें देखो स्मार्ट वर्क चाहिए, थोड़ी सी स्मार्टनेस होनी चाहिए, थोड़ा सा ना आपको आ, कह सकते हो कि टेक्निकल साइड एक्सप्लोर करनी पड़ेगी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं यार हमने कभी ये सब किया नहीं, तो सीख लो। माँ के पेट से सीख कर तो कोई भी नहीं आता भाई, सब यहीं पर आके सीखते हैं। तो अभिमन्यु सब नहीं होते। और यहाँ पे आके अगर आप सीखना चाहोगे, चाहत होगी सब कुछ सीख लोगे, और उसकी कोई उम्र नहीं होती। आप 18 साल के हो, 80 साल को इस वीडियो को देख रहे हो, आई डोंट केयर, मुझे इस बात से फर्क पड़ता है। आप मेरे से कोचिंग ले रहे हो, मेरा फोकस ये है कि आप पैसा बनाओ जिंदगी में, उसके लिए जो मैं आपको गाइड कर सकता हूं वो मैं अपनी तरफ से बेस्ट करूं, और आप अपनी तरफ से बेस्ट करो कि अपने फाइनेंशियल स्टेटस को ऊपर ले जाओ, passive income बिल्ड करो और फाइनेंशियली फ्री हो जाओ। अब ये थे स्मार्ट वर्क वाले एरिया। अब आ जाते हैं investment वाले एरिया। अब मैं आपको सिंपल बोल दूं कि स्टॉक मार्केट investment से पैसा बनता है, बट investment करने के लिए पैसा होना भी तो चाहिए। अगर एक आदमी दस हज़ार इन्वेस्ट करेगा तो देखो बुरा कुछ नहीं है, स्टार्टिंग के लिए बहुत अच्छा है। दस हज़ार हर महीने करोगे, एस आई पी करोगे, लाखों करोड़ हो जाएगा। बट दस हज़ार इन्वेस्ट करके सोचेगा कि मुझे हर महीने दस हज़ार आने लग जाए, तो हिंदी में कहावत है कि नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। बुरा मत मानना, बट ये सच है। स्टॉक मार्केट से अगर इतना पैसा कमाना है कि घर चल जाए तो उसके लिए investment भी लाखों में चाहिए, इनफैक्ट करोड़ में भी चाहिए। तो वो पैसा आपको बनाना पड़ेगा थ्रू स्मार्ट वर्क। वो कैसे बनेगा, इससे कैसे पैसा आता है, इसके ऊपर हम काफ़ी वीडियोस बना चुके हैं और हम आगे भी आपको गाइड करते रहेंगे। But the thing is you need to make money. इसके बाद रियल एस्टेट। अब मैं आपको बोलूँ आपके पास एक घर है और आपने उस घर को रेंट पर दे दिया, आपको उससे तीस हज़ार रुपये महीना आता है, आप कहोगे बहुत बढ़िया। मैं कहूँ आपके पास दस घर है और आपको उनसे तीन लाख रुपये आता है, आप कहोगे बहुत बढ़िया। बट यार वो एक घर खरीदने के लिए आपको एक करोड़ दो करोड़ जो भी आपको पैसा चाहिए वो एक बड़ी investment चाहिए ना, उसके बाद आपको passive income आती है ना। तो इसके बारे में कोई बात नहीं करता। लोग इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियो बनाते हैं कि आपको रेंट से इनकम आएगी, आपको passive income आएगी। भाई वो घर कहाँ से आएगा? वो घर जिससे हमें रेंट आएगा, तो वो घर क्योंकि सबके पास नहीं है ना, तो इसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। इसके लिए अगेन आपको investment चाहिए, बट आपको पता होना चाहिए कि रियल एस्टेट के अंदर सिर्फ रेंट नहीं है, एप्रिसिएशन भी होती है लैंड की, उससे भी आपका पैसा बढ़ता है। तो रियल मिलियनेयर्स रियल एस्टेट से बनते हैं। जब आप पैसा देखो, पैसा कहीं से भी कमाओ, पर अल्टीमेटली जब कमा लोगे तो उसे लगाओगे ना कहीं, और फिर उसे ग्रो करोगे, तो आप रियल मिलियनर बनोगे जब आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करोगे। तो ये बस अभी दिमाग में रखो, it could not be your first investment but it will be your investment for sure. मैं रिपीट कर रहा हूं, ये आपकी फर्स्ट investment जरूरी नहीं कि फर्स्ट investment हो, बट आपकी investment ये होगी जरूर, और जब ये होगी then you will be a real millionaire. Okay, तो रियल एस्टेट से आप पैसा बना सकते हो, रियल एस्टेट से मुझे भी passive income आती है। बट यार ये सब कुछ करने के बाद आज मैं कह सकता हूँ कि आज ठीक है मैं प्रॉपर्टीज बना पा रहा हूँ क्योंकि पैसा आना शुरू हुआ है। अभी मैं बोल रहा हूँ शुरू हुआ है क्योंकि अभी लाइफ में कितना आएगा आई हैव नो क्लू यार। I am just twenty seven, मैं तो अपने आप को फील करता हूँ यार मैं कितना यंग हूँ यार अभी, कि मेरे पास काफ़ी कुछ एक्सप्लोर करने के लिए टाइम है, एनर्जी है। और वो क्यों है? क्योंकि passive income को जल्दी समझ लिया था।
passive income समझ लिया था, फ्री हो गए, अभी मजे कर रहे हैं और मजे कर रहे हैं, और मुझे मजा आता है आप लोगों को सिखाने में, ये मैं मजा ही कर रहा हूँ। आपको लग रहा है मैं मेहनत कर रहा हूँ, आप मुझे अप्रिशिएट करते हो, यार आप बड़ी मेहनत करके कंटेंट बनाते हो, मुझे मजा आता है लोगों को ट्रेन करने में, मुझे मजा आता है पब्लिक स्पीकिंग में, तो मैं वो कर रहा हूँ जिसमें मुझे मजा आता है और उससे मुझे पैसा आता है, इससे बढ़िया कुछ नहीं है। तो पैशन को जब हम कंबाइन कर देते हैं ना, और पैशन के थ्रू हम इनोवेट करके पैसा कमाते हैं, अगेन वो स्मार्ट वर्क वाली कैटेगरी में आता है। तो you can definitely explore something new and वो कमेंट करना, सर इस तरीके से भी passive income आ सकती है आपके पास जो आइडियाज है ना, क्योंकि इंडिया के अंदर लोगों के पास आइडियाज की कमी नहीं है, सिर्फ एग्जीक्यूशन की कमी है। तो अगर आपके पास कोई अमेजिंग आइडिया शेयर करो, हो सकता है कोई इंस्पायर हो जाए आपके आइडिया से। आइडिया को ना रख के कोई फायदा नहीं होता। कुछ लोग होते हैं बोलते हैं ऐसा कि मैं अपना आइडिया नहीं बताऊंगा, कॉपी हो जाएगा, चोरी हो जाएगा। मैंने कहा होने दे भाई, मैं अपना आइडिया चिल्ला चिल्ला के बता देता हूँ और साफ बोलता हूँ, एग्जीक्यूट करने के लिए ना दम चाहिए होता है। लोगों के अंदर ना आईक्यू होता है, इंटेलिजेंस क्वेश्चन बहुत होता है, बातें बड़ी बड़ी बहुत लोग करते हैं, बट इंप्लीमेंट ही नहीं करते। मतलब आपको एक आइडिया पता लगा, उसके ऊपर आपने काम नहीं किया, अरे काम नहीं किया तो कहीं नहीं पहुंचोगे जिंदगी में। सक्सेसफुल हो गया, फेल हो गया, वो तो इंप्लीमेंट करने के बाद पता लगेगा। इंप्लीमेंट जरूर करो, कुछ भी आप सीख रहे हो ना, इंप्लीमेंट करना। हो सकता है पैसा ना आए, पहली बार में ना आए, हो सकता है फेल हो जाओ, बट आप कुछ सीखोगे, फिर दोबारा करोगे, फिर सीखोगे, फिर दोबारा कुछ करोगे और पैसा आएगा। ये फॉर्मूला है, याद रखना। अब फाइनली कि जब पैसे आ जाएंगे, अभी देखो स्टेजेस हैं यार, स्टॉक मार्केट में छोटे मोटे से भी investment शुरू हो सकती है, एसआईपी हो सकती है, म्यूचुअल फंड हो सकता है, रियल एस्टेट में बड़ा पैसा लगेगा, फाइनेंस पे या इंटरेस्ट इनकम मैंने लिखा हुआ है, ये ना होती बड़ी ज़बरदस्त है, बट ये इनकम बहुत कम लोगों की होती है। आपने कुछ प्रोजेक्ट्स फाइनेंस करे हुए हैं, आपने कंपनीज को फंडिंग दी हुई है, आपको इंटरेस्ट की इनकम आती है, सुनने में कितना बढ़िया लगता है ना, बट इसके लिए पैसा चाहिए। ओके, तो और ये होता है पैसा खाली पड़ा है, एक्स्ट्रा पड़ा है, तो उसे हमने फंड कर दिया, उससे हमने फाइनेंस कर दिया। तो ये स्टेजेस हैं और इसे आपको मीट करना है। ऑलराइट, तो मैंने आपको अभी छह डोमेन्स के बारे में बताया है जिनसे आपको passive income आती है। अब इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को जल्दी जल्दी समझते हैं। ओ बाय गॉड, मैंने आपको ये वाला तो इतना कॉम्प्लिकेटेड करके समझाया, इसे मैं आपको सिंप्लीफाई कर देता हूं। मैंने सबसे पहले लिखा है कंसेप्ट क्रिएट टाइम फॉर पीबा। अब ये पीबा क्या है, याद रखना, मैंने नाम इतना आपके लिए कैची सा रखा है कि आपको याद रखे पीबा। तो ये पी के लुढ़कने वाला नहीं है, ये है passive income बिल्डिंग एक्टिविटीज। आपको ऐसी एक्टिविटीज के ऊपर ध्यान देना है जिनसे passive income बिल्ड होती हो। तो passive income बिल्ड करने के लिए it could be YouTube videos creation. आप इंटरनेट पे फ्री में सीख सकते हो यार। आप मतलब there there are multiple trainings, there are multiple videos जिनसे आप सीख कर अपना यूट्यूब चैनल खड़ा कर सकते हो। एक यूट्यूब एक एग्जाम्पल है, वो एग्जाम्पल क्यों, क्योंकि हमारी फील्ड है तो मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। ऐसे अनगिनत काम है, आपको देखना है passive income किससे आएगी। अभी तीन डोमेन्स मैंने आपको बताए, एक है आपका एफिलिएट मार्केटिंग, दूसरा sale of your own product और service through your own website और वीडियोस, और फिर तीसरा ऑनलाइन कंटेंट क्रिएशन। ये वो है जिस पे मैंने काम किया हुआ है और मैंने आपको बताया कि इन पर आप भी काम कर सकते हो और आपको उसके लिए टाइम निकालना है। इंपॉर्टेंट क्या है टाइम, क्योंकि लोग पता है क्या बोलते हैं, लोग बोलते हैं भाई करना बहुत कुछ चाहते हैं, टाइम ही नहीं है, जॉब से टाइम नहीं मिलता, बॉस निचोड़ देता है पूरा, टाइम नहीं मिलता। अब एक स्टेटमेंट बोलूंगा मैं, आप 9 से 5 जो करते हो ना उससे आपका घर चलता है। आपकी 9 से 5 की कमाई से आपका घर चलता है, और आप जो 5 से 9 करते हो ना उससे आपका फ्यूचर बनता है। तो 9 से 5 तो घर चलेगा और 5 से 9 फ्यूचर बनेगा। तो ये 5 से 9 है ना, जो आप जॉब से जब फ्री हो जाते हो उसके बाद आप क्या करते हो, नेटफ्लिक्स, आपके पास फलाने ढिमाके जो भी सब्सक्रिप्शन है, आप गेम्स खेलते हो, आप जितना टाइम वेस्ट कर रहे हो ना उसे सब बंद कर दो। बहुत सारे लोगों ने ना अपनी लाइफ के अंदर ना ये जो 5 से 9 वाला टाइम है ना इसे यूटिलाइज करना कभी सीखा ही नहीं है। काम ओवर हो गया, अब तो मस्ती का टाइम शुरू हो गया, वो मस्ती नहीं है भाई। अगर आज जेब में पैसा नहीं है ना तो मस्ती करने का ठीक टाइम नहीं है। जब पैसा होगा ना तब मस्ती करेंगे, और अभी पैसा बनाना है, फ्यूचर बनाना है, तो उसके लिए पीबा पर ध्यान देना है। 5 से 9 पीबा, ये पीबा मैं लिख देता हूं, ये 5 पी एम है आपका शाम को, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग 9 बजे तक सोते नहीं हो, है ना, 11 बजे 12 बजे सोते हो, तो आप इसे स्ट्रेच भी कर सकते हो भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता। टीवी देखने में जिंदगी मजा आया करो, पीबा पर ध्यान दो, और जब आप passive income बिल्डिंग एक्टिविटीज पर ध्यान दोगे ना बहुत मजा आएगा, और आप एक्चुअल में कुछ बिल्ड करोगे, Financial Freedom की तरफ कदम रखोगे। जितनी भी बातें बोल रहा हूँ ना सारी प्रैक्टिकल बोल रहा हूँ, सारे एक्सपीरियंस बेस्ड बोल रहा हूँ, ये सारी वो चीजें हैं जिससे एक्चुअल में लाइफ बनती है। और इस वीडियो को वही लोग देख रहे हैं, मुझे अभी तक पता है, इस वीडियो को अभी तक वो लोग देख रहे हैं जो फ्यूचर बनाने में सीरियस है, एंड इसीलिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छी लगे शेयर जरूर करना। मैंने लिखा है 80-20 प्रिंसिपल, इसे परीटो प्रिंसिपल भी कहते हैं। परीटो प्रिंसिपल सिंपली बोलता है कि 80% ऐसे काम हैं जो आप करते हो जिससे सिर्फ 20% रिजल्ट्स आते हैं, और 20% ऐसे काम हैं जिससे 80% रिजल्ट्स आते हैं। तो आपकी जो आप जो भी कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, आप ऐसा बोलते हैं जैसे पढ़ाई कर रहे हो, तो एग्जाम के अंदर 20% ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं, और उन क्वेश्चंस को आने की प्रोबेबिलिटी 80% होती है, बट उस पर अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो आप अपने 80% मार्क्स लूज करने वाले हो। सिमिलरली आप जो बिजनेस में कर रहे हो, आप जो पैसा कमाने के लिए कर रहे हो, 20% ऐसे काम है जो 80% पैसा प्रोड्यूस करके देते हैं, और अगर हमने ये नहीं किया तो हम बहुत कुछ लूज करने वाले हैं। तो अपना टाइम वेस्ट नहीं करना। Passive income बिल्ड करते हुए आपको अपने लिए टाइम निकालना पड़ेगा। जो काम से पैसा बनेगा उसके लिए टाइम निकालना पड़ेगा, और वो टाइम कैसे निकलेगा, वो कामों पर ध्यान दो जिनसे पैसा बनता है 20%, और वो 20% को मैं बोलता हूं MVP, most valuable and profitable activities आपकी कौन सी है, अभी लिख लो वीडियो पॉज करके। Most valuable and profitable activities आपकी कौन सी है, आप अभी लिख लीजिए और उन पर ध्यान दीजिए।
मैं पूरे दिन बोल सकता हूँ उसके बारे में, बट नाउ मैं आपको बोलूँगा टाइम निकालना है पीबा के लिए, इतना ध्यान रखना है और एमवीपी पर ध्यान देना है। अब आप जैसे जैसे टाइम निकालोगे उसके बाद सेकंड कंसेप्ट आ जाता है यहाँ पे। देखो हमें टाइम क्यों निकालना था, क्योंकि स्मार्ट वर्क करना था। बट जो दूसरी वाली कैटेगरी है ना, जो आपने नीचे वाला यहाँ पे कैटेगरी देखी थी, इसमें तीन डोमेन्स की हमने बात करी थी। इसमें हमने बात करी थी स्टॉक मार्केट में investment करनी है, हमने बात करी थी रियल एस्टेट में investment करनी है, हमने बोला था प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करना है या आपको इंटरेस्ट की इनकम आनी चाहिए। तो ये पैसा कैसे आएगा? आज आपकी इनकम लिमिटेड है, आप कहते हो जी मैं तो तीस हज़ार रुपये महीना कमाता हूँ, उसमें हार्डली घर चलता है मेरा। अब मैं बोलूँ उसी में सेव करो और उसमें ये करो और उसमें वो करो, कर सकते हो, बट अगेन वही कंसेप्ट, नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। एक्स्ट्रा इनकम आनी चाहिए। अगर तीस हज़ार आज कमा रहे हो तो ये सोचो पचास हज़ार पे कैसे पहुंचोगे। अगर पचास हज़ार कमा रहे हो तो सोचो अस्सी हज़ार पे कैसे पहुंचोगे। अस्सी हज़ार कमा रहे हो लाख कैसे आएगा, वो एक्स्ट्रा इनकम कैसे आएगी। तो पाँच से नौ जो हम करेंगे ना, उसमें हम एक्स्ट्रा इनकम भी बिल्ड करेंगे। अब एक्स्ट्रा इनकम बिल्ड करने के लिए definitely there are multiple things you can do. आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हो, आप कोई प्रोडक्ट सेल कर सकते हो, सेल्स के थ्रू आपको पैसा आ सकता है। और अगर देखो बहुत सारे ऐसे लोग हैं आज की डेट में चैनल पर जो trading में इंटरेस्ट रखते हैं, तो आप ट्रेड कर सकते हो। अब आ जाते हैं नेक्स्ट। देखो अब ये हमने एक एग्जाम्पल लिया था थर्टी थाउजेंड रुपीज वाला कि आपकी सैलरी तीस हजार है। अब डेफिनेटली आप चाहो तो बचा सकते हो उसमें से भी पैसा, और बचाना भी चाहिए। तो होता क्या है, लोग दो चीज़ों के ऊपर पैसा खर्च करते हैं, एक होती है नीड्स और दूसरी होती है वांट्स। नीड्स वो है जिसकी मुझे ज़रूरत है, मेरे घर में मेरे ग्रॉसरीज के खर्चे हैं, मेरा राशन आएगा, वो बेसिक है, बच्चे की फीस जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी का बिल जाएगा, ये बेसिक है, ये मेरी नीड्स है, इन्हें मैं नहीं अवॉइड कर सकता। बट मैं अपनी वांट्स को अवॉइड कर सकता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि मैं पाँच हज़ार रुपये की जीन्स खरीदूँ, ज़रूरी नहीं है कि मेरी गर्लफ्रेंड का बर्थडे आ रहा है तो मैं बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करूँ उस पर, उसे बहुत महंगे गिफ्ट्स दूँ। और ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आज मैं बाहर फालतू में खाने पीने पे भी investment करूं या उसमें एक्सपेंस करूं। investment तो वो है ही नहीं, investment वो तब है जब आप अपने लिए कुछ अच्छे सप्लीमेंट्स ले रहे हो, तो that is an investment. But अगर आप खर्चा कर रहे हो पिज़्ज़ा खाने में, आप और ये ना कैलकुलेट नहीं कर पाते लोग, लोगों को लगता है यार दो सौ रुपये का ही तो था, बट वो दो सौ रुपये का अगर महीने में आपके लिए बीस बार हो गया तो वो चार हज़ार रुपये हो गया। और एक आदमी जिसकी सैलरी तीस हज़ार है उसके लिए चार हज़ार मैटर करते हैं। लोग इसे कैलकुलेट नहीं करते, बट आपको ध्यान रखना है कि आप जितना भी खर्चा करते हो एक बार लिख लो ना, at the end of the month आप देखो कि आपने नीड्स पे खर्चा किया या वांट्स पे किया, कितना परसेंट किया। और जो ये वांट्स पे है ना, इसे अभी रोक लो, कुछ टाइम के लिए रोक लो भाई। जब जेब में पैसा नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि हम फालतू के खर्चे करें, अभी हमें बहुत कुछ करना है, राइट। अब कुछ लोग कहते हैं यार ज़िंदगी एक ही है यार, अभी मौज नहीं करेंगे तो क्या फ़ायदा।
थोड़ा सा टाइम लाइफ के लिए निकालना पड़ता है। जब आप इतने बिजी हो गए ना तो ये सब चीज़ें मैटर नहीं करेंगी। ज़रूरी नहीं है कि आज मैंने एक लाख रुपए जोड़ लिए, मैं जाके आईफोन ले आऊँ। आपको आईफोन से अभी खुशी मिलती है, मुझे पता है खुशी मिलती है, बट आप ज़रा ये सोचिए कि अगर आप अपने ऐसे काम में बिजी हो जिसमें आपको जेन्युइन हैप्पीनेस मिलती है, जिसमें आपको मज़ा आता है, तो आप ध्यान नहीं दोगे कि आपके पास बीस हज़ार का फ़ोन है या एक लाख रुपए का फ़ोन है। आपको ज़रूर मन करेगा कि मेरे पास एक लाख रुपए का होना चाहिए, बट वो होना क्या चाहिए और कैसे होना चाहिए उसके बारे में आपको बताता हूँ। आप जो भी आप पैसा कमाते हो ना, आप जो भी आपकी अर्निंग्स है उसमें से आप मेजर प्रोपोर्शन को ना इन्वेस्ट किया करो। जब आप इन्वेस्ट करोगे और investment से जो आपकी रिटर्न्स आएंगी, इन्हें भी हमें वैसे तो कंपाउंड करना है, री इन्वेस्ट करना है, बट इससे हम अगर खर्चा करें ना, हमारे एक्सपेंसेस इससे हों, तो इससे बड़ी कोई बात नहीं है यार। ये ना उन लोगों की मैं आपको समरी बता रहा हूँ, इनफैक्ट मैं अपना भी बता रहा हूँ। मैं जो मैक्सिमम पैसा कमाता हूँ ना उसे मैं इन्वेस्ट करता हूँ, मैक्सिमम पैसा को, और मैं उसकी परसेंटेज बोलूँगा तो आपको बड़ा शौक लगेगा, but yes I invest majority of my income. मैं एक्सपेंसेस ज़रूर करता हूँ। आज मैं कहता हूँ मैं अपने मन को नहीं रोकता, आज मेरे को जो चाहिए मेरे पास सब कुछ है, बट वो तब है जब इस investment से मुझे रिटर्न्स आ रही हैं और उनसे मुझे एक्सपेंसेस करने हैं। तो इनकम आई और उसे मैंने खर्च कर दिया तो भाई मैं इन्वेस्ट क्या करूंगा, आप समझ रहे हो? I hope you are understanding. अब so finally the last concept, clear your bad debts. अब मैं अगर आपको सच बताऊं तो इंडिया के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग मैंने देखे हैं जिनकी इनकम है दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, दस पंद्रह हज़ार महीने का कमा रहे हैं, बट मुझे सुन के बड़ा शौक लगा, इन लोगों के ऊपर एक एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पाँच पाँच लाख रुपए के इनके ऊपर कर्जे हो जाते हैं। अब ये एक कर्जा चुकाते हैं, दूसरा कर्जा ले लेते हैं, और ये एक तरीके से ना एक साइकिल चलती रहती है इनकी। ये साइकिल जो इनकी चलती रहती है ना कर्जे की, इससे कभी बाहर नहीं निकल पाते। तो Financial Freedom और ज़िंदगी को जीना इन लोगों के लिए ना एक सपना हो जाता है। ऐसे बहुत सारे लोग मैंने देखे हैं, देखे हैं रियलिटी में, जो अपने बच्चों को ना विरासत में कर्जा दे के जाते हैं, कर्जा चुकाना है माँ बाप का। अब देखो माँ बाप की गलती नहीं थी, बट Financial Education की इंडिया के अंदर बहुत बड़ी कमी है। आपको मैं बता रहा हूँ, लोग कर्जा ले लेते हैं। इसकी शुरुआत कैसे होती है आज की डेट में? अगर स्कूल कॉलेज की बात करो, भाई गर्लफ्रेंड को पार्टी देनी है, या फिर हमारी वो आजकल कंसेप्ट हो गया हर महीने एनिवर्सरी बनाएंगे, नया नया अगर रिलेशन बना तो एक महीना हो गया हमारे रिलेशनशिप को, अब पार्टी देंगे, अच्छा पार्टी देंगे। पैसे कहाँ से आ रहे हैं? अरे दोस्त से ले लिए, दोस्त से दस हज़ार ले लिए। दोस्त ने बोला देख तेरे को पैसे देता रहा हूँ, मुझे एक हफ्ते के बाद तू लौटा देगा? हाँ लौटा दूंगा। कितने देगा? ग्यारह हज़ार रुपये लूंगा मैं, हज़ार रुपये फालतू, चल भाई दे दूंगा दे दूंगा। उस वक्त इमोशंस में आपने बोल दिया, बट आप परसेंटेज ऑफ रिटर्न देख रहे हो कि आप दस हज़ार लेके ग्यारह हज़ार दे रहे हो, टेन परसेंट पे आपने पैसा लिया। लोग अपने छोटे मोटे काम के लिए ना पैसा उधार ले लेते हैं, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता कितने परसेंट ब्याज पे ले रहे हैं। बट आप यहाँ पे जो ब्याज पे पैसा ले रहे हो, अगर वो रिटर्न आप जो पैसा लिया है, चलो वो किसी काम के लिए भी लिया है, बट आपने अगर बहुत ज़्यादा परसेंटेज पे लिया हुआ है ना, उसे तुरंत चुकता करो।
उसे खत्म करना है। अगर क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई बनवाई हुई है, वो भी आपने एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देके, ओ माय गॉड, आप बिल्कुल दूर जा रहे हो Financial Freedom से। मैं आपको सच बता रहा हूं, उसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो, कंपाउंडिंग को अपने अगेंस्ट यूज कर रहे हो। आपको समझ नहीं आ रहा कि भैया चाकू की नोक पर बैठे हुए हो आप, घुस जाएगी। तो मैं आपको सच बता रहा हूं, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको यहां पे जो आपने अगर कर्जा लिया हुआ है और उस पर आप कर्जा देखो किस किस चीज के लिए आप लेते हो। लोग इंडिया के अंदर मोबाइल फोन के लिए कर्जा लेते हैं, बिल्कुल नहीं लेना। मोबाइल फोन लग्जरी है यार, जरूरत के लिए जो मोबाइल फोन है आप लोग खरीदते हो क्या? आप लग्जरी के लिए खरीदते हो, दिखावे के लिए खरीदते हो, जरूरत नहीं थी और ईएमआई पे ले आते हो भैया, इजी मंथली आप इंस्टॉलमेंट्स में पे कर दोगे, बट आप चक्रव्यूह में फंस गए, आप ये समझ लेना। आप अपना लैपटॉप ले आते हो, आप अपनी बाइक खरीदते हो। अच्छा, कुछ लोगों के लिए बाइक जरूरत हो सकती है, बट जहां पे बाइक आ जाती है ना दिखावे के लिए, यहाँ पे आप लग्जरी के लिए बाइक ले रहे हो, आप चक्रव्यूह में फंस गए हो। जरूरत के लिए ले रहे हो एक अलग चीज़ है कि भैया मेरे को ऑफिस जाना है उससे तो मुझे ज़रूरत है उसकी, ठीक है, तो ज़रूरत अलग चीज़ है। नीड एंड डिजायर्स, नीड्स और वांट्स में मैंने आपको फ़र्क बता दिया। अगर आप अपने घर के लिए होम लोन लेते हो वो ठीक है, आपकी अपनी एसेट बन रही है, बट अगर आपने एक लग्जरी गाड़ी के लिए ईएमआई ली हुई है जिसकी आपको शायद उतनी ज़रूरत नहीं थी, कम में भी चल जाता, बट मुझे स्टेटस मेंटेन करना है और आपकी उतनी इनकम नहीं है या इनकम बढ़ने नहीं वाली, you will be in a problem. So इसे खत्म करो यार, अगर Financial Freedom चाहिए you have to clear your debts. So I hope इस वीडियो में मैंने आपको काफ़ी कुछ बताया। मैंने आपको बताया कि आपको अपने कर्जों को ख़त्म करना है, पैसा होगा उसे इन्वेस्ट आपको करना है। मैंने आपको बताया नीड्स एंड वांट्स के अंदर डिफरेंस है, एंड पहले जब तक बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है नीड्स पे फोकस करना है, वांट्स के लिए हम करेंगे, बट जब आप investment कर दोगे उससे रिटर्न्स आएंगे, उसके बाद हम वांट्स के ऊपर ध्यान देंगे जब वी विल हैव एनफ। इसके बाद मैंने आपको Capital डॉट कॉम के बारे में बताया, अगेन उनका डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है if you want to start trading. And मैंने आपको बताया कि आपको एक्स्ट्रा इनकम के लिए भैया हाथ पैर मारने हैं, कहाँ से एक्स्ट्रा पैसा आ सकता है। अगर मेरी इनकम लिमिटेड है तो दोष नहीं देना कि भैया मेरी सैलरी इतनी है, भैया हो सकता है आपकी सैलरी एक लिमिटेड हो, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, बट अलग-अलग सोर्सेज से सोचो, कुछ एक्स्ट्रा फ्रीलांस करके क्या पैसा आ सकता है, और वो करो, क्योंकि एक्स्ट्रा इनकम चाहिए होगी आपको। इसके अलावा जैसे मैंने बोला कि आपको पीवा पर ध्यान देना है, passive income बिल्डिंग एक्टिविटीज़ के ऊपर ध्यान देना है। आज के बाद आप भूलेंगे नहीं कि नाइन टू फाइव से घर चलेगा और फाइव टू नाइन से आपका फ्यूचर बनेगा। आप कमेंट कर सकते हैं इस लाइन को if you want to. And इस वीडियो में सबसे अच्छा क्या लगा जरूर कमेंट कीजिएगा, आपके सवाल हैं वो भी वेलकम है, आप कमेंट कर सकते हो। फिर मैंने आपको एफिलिएट मार्केटिंग आप किस तरीके से कर सकते हो, आपको एग्जाम्पल दिया था, आई होप आपको याद रहेगा। एंड मैंने आपको दो कैटेगरी के अंदर आपको छह डोमेन समझाए हैं, ये मैंने अपने एक्सपीरियंस से बताया। I hope you liked it and finally you have learned कि passive income कैसे बन सकती है। I hope this video was valuable and financial freedom इसे अचीव करना है और मेरा ये गोल है यार, मैं आप लोगों को अचीव कराऊं। तो जो गो सेल्फ मेड मिशन है ना, इसमें मेरा साथ दो, बनो सेल्फ मेड, बनो फाइनेंशियली फ्री एंड लोगों को इंस्पायर करो कि वो भी फाइनेंशियली फ्री बने। So share this video if you are watching this video on Facebook, आप फॉलो कीजिए, YouTube पे देखना, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till that time, you go self made.